उन दिनों पंडित जवाहरलाल नहरू इलाहबाद नगर महापालिका के अध्यक्ष थे। एक दिन वह अपने कार्यालाय में बैठे थे कि जल कल के टेक्स सुपरिटेंडेंट डॉक्टर अबुल फजल उनके पास आए और उनकी मेज पर एक कागज बढ़ा कर बुले। यह उन लोगों की नाम की सुची है जिन्होंने अभी तक पानी का टेक्स अदा नहीं किया है। नियम के अनुसार इन सारे लोगों के कनेक्शन काट दिये जाने चाहिए। आपकी क्या राय है? मेरी राय की क्या जरूरत आपड़ी? आपको दिक्कत क्या है? बात दर असल यह ह कि इस सुची में जिन लोगों का नाम लिखा गया है वे सभी प्रतिष्ठित व्यक्ति हैं। डॉक्टर फजल ने अपनी दुविधा बताई। अरे भाई, नियम तो नियम है। नियम तो सबके लिए एक समान होना चाहिए इसमें भला प्रतिष्ठित और सामाने नागरिक म भीदभाव क्या। नेहरू जी बड़ी बे तकल्लफी से बोले। फिर क्या था। उसी दिन आदेश का परिपालन हुआ, दूसरे दिन प्रतिष्ठित व्यक्तियों के घरों का पानी बंद। सारे शहर में खलबली मच गई। जिन घरों में पानी बंद था, उसमें इलाहब हाई कोड के चीफ जस्टिस, इंस्पेक्टर जनरल अफ पुलिस समेत कई प्रमुख व्यक्ति थे, और तो और जवाहरलाल नहरू के घर पर भी पानी बंद था। पानी का कनेक्शन उनके पिता पंडित मोतिलाल नहरू के नाम था। इसलिए वह भी नियम के शिकार हुए। मोतिलाल जी बहुत नाराज हुए। उन्होंने जवाहरलाल को बुला कर कहा आखिर ऐसा करने से पहले कम से कम महापालिका को एक नोटिस तो देना ही था। नहरू जी ने विनमरता से प्रतिबाद किया। इतना तो नागरिकों का भी करतव्य है कि वे समय से टेक्स अदा कर दिया करें। मैं नियम के आगे मजबूर था क्योंकि नियम सब के लिए समान है। कहना न होगा कि मोतिलाल जी ने अपने बेटे को नियम की पाबंदी के लिए शाबाशी दी। जवाहरलाल नहरू जिनका जन्व 14 नवंबर 1889 को हुआ। टी एस अविनाश शिलिंग चेटी आर ने नहरू जी के हाथों में खरोचे देखी। उनकी दोनों हथेलियों से लेकर कोहुनियों तक खरोचे थी और कहीं कहीं तो खून की बूधे भी छलक आई थी। चेटी आर महाशय घबरा गए। कारण यह था कि नहरू जी को देखन और उनसे मिलने की आकांक्षा में हजारों नर नारी उमड पड़े थे। बहुतों ने उनका हाथ दबा दबा कर अपना स्नेह प्रदर्शित किया था। भला वे कैसे स्नेह पहार नस्विकार थी। चेटी यार ने खेद प्रकट करते हुए कहा हमारे जिले के लोगों ने आ ये तो हमारी जनता के स्नेह चिन है। ऐसे थे हमारे भारत के प्रथम प्रधान मंतरी चवाहरलाल नहरू। नहरूजी एक बार दाहर नामक स्थान पर जोकी पंजाब में कपूर्थला के पास है सिचाई योजना का उदगाटन करने के लिए गए। श्री गणेश के वक्त उच्चा धिकारियों ने उदगाटन के लिए नहरूजी को चांदी की कुदाली खुदाई के लिए दी। नहरूजी ने चांदी की कुदाली एक और फैक दी और पास पड़ी लोहे की कुदाली उठा कर बोले। क्या भारत का किसान चांदी की कुदाली से खुदाई करता ह धन्यवाद